Hello students, Jaunpur biology zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए TGT, PGT, NEET, LT, NBS, KVS तथा साइंस के वे सारे स्टूडेंट जो क्लास नाइन्थ में हो या क्लास टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, जो कक्षा बारह के बाद नीट की तैयारी कर रहे हों और चाहे किसी भी स्टेट के हों, उन सभी के लिए amphibia से संबंधित ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपके लिए लेके आए हैं, जिनको पढ़ के आप अपने आगामी आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को बहुत ही ज़्यादा सरल बना सकते हैं। तो आइए हम बारी-बारी से एक-एक प्रश्नों को पढ़ते हैं, उन प्रश्नों का उत्तर देखते हैं, साथ ही उनका डिटेल में वर्णन भी करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, मिडवाइफ टोड है। ऑप्शन में आपके है एलाइट्स, पाइपा, ब्यूफो, डिस्कोग्लॉसस। तो पूछा है मिडवाइफ टोड है, तो देखिए जो मिडवाइफ टोड होते हैं वो एलाइट्स कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें ए आपका एलाइट्स, ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है एलाइट्स को मिडवाइफ टोड कहा जाता है। यह अधिकांश यूरोपीय देशों में पाया जाता है। इसके नर में पैतृक संरक्षण यानी पेरेंटल केयर के गुण पाए जाते हैं। यह टैडपोल की उत्पत्ति तक निषेचित अंडों को अपने जांघ के पास सुरक्षित रखता है। अगला क्वेश्चन है, Rana tigrina का गण है। ऑप्शन में दे रखा है यूरोडेला, लेपोस्पोंडिली, एनूरा, एपोडा। तो Rana tigrina का जो गण है वह Rana tigrina का गण मुख्य रूप से एनूरा है। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें एनूरा क्या हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ दिया है मेढक का जंतु वैज्ञानिक नाम Rana tigrina है। यह amphibia वर्ग के अंतर्गत एनूरा गण का सदस्य है, जिसमें पुच्छ रहित उभयचरों को शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, टैडपोल डिंभ के शरीर में सुस्पष्ट दिखता है। ऑप्शन में दे रखा है सिर, धड़, पूंछ और उपरोक्त सभी। तो पूछा है टैडपोल डिंभ के शरीर में सुस्पष्ट दिखता है, तो देखिए जो टैडपोल होता है उसके डिंभ में सिर, धड़ और पूंछ ये तीनों सुस्पष्ट दिखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है मेढक के जीवन चक्र में टैडपोल larva अवस्था पाई जाती है, जो सिर, धड़ तथा पूंछ में बटा होता है। मेढक का टैडपोल जलीय होता है, इसमें एक स्पष्ट पूंछ होती है जिसकी सहायता से यह तैरता है। टैडपोल में क्लोम दरार तथा पार्श्वीय रेखा पाई जाती है, जो वयस्क मेढक में नहीं पाया जाता। मेढक का टैडपोल शाकाहारी होता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक का अंडाणु होता है।
ऑप्शन में दे रखा है अपीतकी, बहुपीतकी, सूक्ष्म पीतकी और दूरस्थ पीतकी। तो मेढक का जो अंडाणु होता है वह दूरस्थ पीतकी होता है यानी टीलोलेसिथल होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका क्या हो जाएगा, यह राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है अंड यानी ओवम में पीत यानी यॉक के वितरण के आधार पर अंडे कई प्रकार के होते हैं। इस आधार पर मेढक का अंडाणु दूरस्थ पीतकी यानी टीलोलेसिथल प्रकार का होता है, जिसमें याक एक तरफ होता है जिसे वर्धी गोलार्ध यानी वेजिटे, वेजिटल हेमिस्फीयर कहते हैं, तथा दूसरी तरफ जंतु गोलार्ध यानी एनिमल हेमिस्फीयर होता है। मेढक का अंडाणु याक की मात्रा के आधार पर मध्यपीतकी होता है, जिसमें याक की मात्रा संतुलित होती है। अगला क्वेश्चन है, मेढक के टैडपोल larva में नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ होता है। ऑप्शन में दे रखा है यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल और प्रोटीन। तो मेढक के टैडपोल larva में जो नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ होता है वह मुख्य रूप से अमोनिया होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी अमोनिया क्या हो जाएगा, यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यह दिया है ऐसे जीव जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं अमोनोटेलिक कहलाते हैं, जैसे मेढक के टैडपोल larva, अलवणजलीय मछलियाँ आदि। अगला क्वेश्चन है, मेढक के टैडपोल का कार्यात्मक वृक्क है। ए आर्किने आर्किनेफ्रोस, बी प्रोनेफ्रोस, सी मीसोनेफ्रोस और डी मेटानेफ्रोस। तो देखिए फिर से ऑप्शन देखिए, आर्किनेफ्रोस, प्रोनेफ्रोस, मीजोनेफ्रोस और मेटानेफ्रोस। तो पूछा है मेढक के टैडपोल का कार्यात्मक वृक्क है, तो मेढक के टैडपोल का जो कार्यात्मक वृक्क होता है वह प्रोनेफ्रोस प्रकार का होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी प्रोनेफ्रोस, यह क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यह दिया है मेढक के टैडपोल के कार्यात्मक वृक्क को प्राकवृक्क या प्रोनेफ्रोस कहते हैं। यह केवल larva अवस्था यानी टैडपोल में ही कार्यशील होते हैं और विकसित होने पर ये मध्य वृक्क या मीसोनेफ्रोस में परिवर्तित हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मेढक में ग्लॉटिस का नियंत्रण किन पेशियों के द्वारा होता है? ऑप्शन में दे रखा है वाकरज्जु, स्टर्नम, एरिटीनायड कार्टिलेज, वाकरज्जु तथा एरिटीनायड कार्टिलेज। तो मेढक में ग्लॉटिस का नियंत्रण मुख्य रूप से एरिटीनायड कार्टिलेज पेशियों के द्वारा होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, यह ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है मेढक के मुख गुहा के आधार तल पर दो वाक कोश यानी वोकल कॉर्ड्स पाए जाते हैं। मेढक में एक अनुदैर्ध्य स्लिट जिसे ग्लॉटिस कहते हैं के माध्यम से ग्रासनली यानी लैरिंग्स, ग्रसनी यानी फेरिंग्स में खुलती है। एरिटीनायड कार्टिलेज द्वारा ग्लॉटिस का नियंत्रण होता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक के टैडपॉल का कार्यात्मक वृक्क है। ऑप्शन में दे रखा है आर्कीनेफ्रोस, प्रो, प्रोनेफ्रोस, मीजोनेफ्रोस और मेटानेफ्रोस। तो पूछा है मेढक के मेढक के टैडपोल का कार्यात्मक वृक्क है, तो मेढक के टैडपोल का कार्यात्मक वृक्क प्रोनेफ्रोस होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी प्रोनेफ्रोस आपका ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेढक के टैडपोल के कार्यात्मक वृक्क को प्राक वृक्क या प्रोनेफ्रोस कहते हैं। यह केवल larva अवस्था में ही कार्यशील होते हैं और विकसित होने पर ये मीजोनेफ्रिस नेफ्रोस में परिवर्तित हो जाते हैं। ये क्वेश्चन एक बार और हमने दोहराया भी है शुरू में ही। आगे देखिए, Rana tigrina में लार ग्रंथियां ब्लैंक होती हैं। ए ऑप्शन में दे रखा है एक जोड़ा, दो जोड़ा, एक और अनुपस्थित। तो Rana tigrina में मुख्य रूप से क्या होता है, जो लार ग्रंथियां होती हैं वो अनुपस्थित होती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें क्या हो जाएगा, अनुपस्थित यानी एब्सेंट, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, पाद विहीन उभयचर किस गण से संबंध रखते हैं? ऑप्शन में दे रखा है जिम्नोफियोना, यूरोडिला, एन्यूरा और कार्डेटा। तो पूछा है पाद विहीन उभयचर किस गण से संबंध रखते हैं, तो जो पाद विहीन उभयचर होते हैं वह मुख्य रूप से जिम्नोफियोना गण से संबंध रखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए जिम्नोफियोना ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है जिम्नोफियोना या एपोडा गण के अंतर्गत पाद विहीन उभयचर आते हैं। इनकी लगभग पचपन प्रजातियां पाई जाती हैं, जैसे इक्थियोफिस, यूरियो यूरेओटाइफलस आदि। एन्यूरा के अंतर्गत पूंछ पूंछहीन जबकि यूरोडीला के अंतर्गत पूंछ युक्त उभयचर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, मेढक में मेरु तंत्रिका मेरु तंत्रिकाओं की संख्या होती है। ऑप्शन में दे रखा है सात जोड़ी, आठ जोड़ी, नौ जोड़ी और दस जोड़ी। तो पूछा है मेढक में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो देखिए जो मेढक होता है उसमें मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, तो ऑप्शन नंबर डी दस जोड़ी होती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका दस जोड़ी, ये आपका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेढक मेढक में दस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं पाई जाती हैं, इनमें कपाली तंत्रिकाओं की संख्या भी दस जोड़ी होती है। अगला क्वेश्चन है, मेढक में कपाल का फर्श बनता है एक बड़ी टी आकार की अस्थि द्वारा जिसे कहा जाता है। ऑप्शन में दे रखा है कंठिका उपकरण, स्फिनेथमाइड, फ्रंट फ्रंटोपैराइटलस और पैरास्फेनाइड। तो मेढक में कपाल का फर्श बनता है एक बड़ी टी आकार की अस्थि द्वारा जिसे हम मुख्य रूप से क्या कहते हैं, जिसे हम मुख्य रूप से पैरास्फेनाइड कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी पैरास्फेनाइड आपका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेढक में कपाल का संपूर्ण फर्श एक बड़ी सी पैरास्फेनॉइड अस्थि द्वारा ढकी होती है। यह अस्थि कपाल की फर्श को दृढ़ता प्रदान करता है। इसका आकार डैगर जैसा होता है।
अगला क्वेश्चन है, मेढक के हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न पर, टीजीटी बायोलॉजी 2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो मेढक के हृदय में पूछा है कितने कोष्ठक होते हैं। तो देखिए मेढक के हृदय में मुख्य रूप से तीन कोष्ठक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका बी, ये क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है मेढक के हृदय में तीन कोष्ठक पाए जाते हैं, जिसमें दो अलिंद, दायां एवं बायां अलिंद तथा एक निलय होता है। मेढक का हृदय शंक्वाकार पेशी संरचना है जो हृदयावरण द्वारा आच्छादित रहता है। यह दोहरी झिल्ली की संरचना है जिसमें हृदयावरणी द्रव भरा रहता है, जो हृदय को सूखने तथा आघात आदि से रक्षा करता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक में हृदय धड़कन की दर होती है। ऑप्शन में दे रखा है चौंसठ बार प्रति मिनट, बहत्तर बार प्रति मिनट, पचहत्तर बार प्रति मिनट और पचास बार प्रति मिनट। तो मेढक में जो हृदय की दर होती है वह चौंसठ बार प्रति मिनट होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, चौंसठ बार प्रति मिनट, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है मेढक में हृदय चक्र लगभग जीरो दशमलव नौ चार सेकेंड में पूरा होता है। इस प्रकार मेढक में हृदय स्पंदन की दर चौंसठ बार प्रति मिनट होती है। अगला क्वेश्चन है, डक्टस बोटैलिस उपस्थित होता है। ऑप्शन में दे रखा है राना में, स्कॉलियोडान में, लेपिडोसिरेन में, सिरेटोडस में। तो पूछा है डक्टस बोटैलिस उपस्थित होता है, जो तो जो डक्टस बोटैलिस होता है वह मुख्य रूप से Rana tigrina में उपस्थित होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें ए राना में, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है amphibia में चार जोड़ी महाधमनी आर्क उपस्थित होते हैं। तीसरी, चौथी, पांचवी तथा छठी जोड़ी में पांचवी अल्प विकसित या अनुपस्थित होती है। चौथी जोड़ी पार्श्व महाधमनी या रेडिक्स से जुड़कर डक्टस बोटैलिस का निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन है, मेढक में वाई के आकार की हड्डी होती है। ऑप्शन में दे रखा है स्क्वेमोसल, टेरिगॉइड, पैलेटाइन, क्वाड्रेटोजुगल। तो मेढक में वाई के आकार की जो हड्डी होती है वह मुख्य रूप से ऑप्शन नंबर बी टेरिगॉइड प्रकार की होती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी टेरिगॉइड, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है मेढक के मुंह के ऊपरी जबड़े में छह जोड़ी हड्डियां होती हैं जो आपस में मिलकर मैक्सिलरी आर्क बनाती हैं। इसका बाहरी भाग प्रीमैक्सिला, मैक्सिला तथा क्वाड्रेटोजुगल से, जबकि अंतःभाग पैलेटाइन, स्क्वेमोसल तथा टेरिगॉइड से बना होता है। मेढक में टेरिगॉइड हड्डी वाई के आकार की होती है। अगला क्वेश्चन है, मेढक की आदर्श कशेरुका का सेंट्रम होता है।
ऑप्शन में दे रखा है अगर्ती, अग्रगर्ती, द्विगर्ती और उभय पट्टित। तो पूछा है मेढक की आदर्श कशेरुका का जो सेंट्रम होता है वो कैसा होता है। तो देखिए जो मेढक की आदर्श आदर्श कशेरुका होती है उसका सेंट्रम मुख्य रूप से अग्रगर्ती होता है यानी प्रोसीलस होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी आपका क्या हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले यहाँ देखिए दिया है मेढक की आदर्श कशेरुकाओं में एक बड़ी छिद्र युक्त रिंग जैसी संरचना होती है जिसे न्यूरल कैनाल कहा जाता है। स्पाइनल कॉर्ड यहीं से होकर गुजरता है। इस रिंग के अधर पर स्थित मोटा तथा ठोस छड़ जैसा भाग सेंट्रम कहलाता है। यह सेंट्रम अग्रगर्ती यानी प्रोसिलस होता है। इसका अग्रभाग अवतल तथा पश्च भाग उत्तल होता है। अगला क्वेश्चन है मेढक की आठवीं कपाल तंत्रिका मस्तिष्क को किस अंग से जोड़ती है। ऑप्शन में दे रखा है नाक, कान, जीभ और फेरिंग्स। तो मेढक की जो आठवीं कपाल तंत्रिका होती है वह मस्तिष्क को कान से जोड़ती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी कान, ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है आठवीं कपाल तंत्रिका को श्रवण या ऑडिटरी तंत्रिका कहते हैं। यह संवेदी तंत्रिका है, यह मस्तिष्क को कान से जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है मेढक में अग्रपाद का अंगुलास्थि सूत्र होता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। तो इसका देखिए ऑप्शन नंबर ए जीरो दो दो और तीन तीन, ये राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसमें आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। मेढक में अग्रपाद पाद का अंगुलास्थि सूत्र होता है zero double two double three. Option number A इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेढक के अग्रपाद अग्रपाद में अंगूठा अनुपस्थित होता है। इसके अग्रपाद का जो डिजिटल फार्मूला होता है यानी अंगुलास्थि सूत्र होता है zero two two three three होता है। अगला क्वेश्चन है एक्जोलोटल larva संबंधित है। ऑप्शन में दे रखा है कुछ मछलियों से, कुछ उभयचरों से, कुछ प्रोटोकशेरुकियों से, कुछ अकशेरुकियों से। तो जो एक्जोलोटस larva होता है वह कुछ उभयचरों से संबंधित होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें कुछ उभयचरों से ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है एक्जोलोटल larva कुछ उभयचरों जैसे एम्बीस्टोमा आदि से संबंधित है। इनमें नियोटिनी अवस्था पाई जाती है। थायरॉक्सिन की कमी के कारण इनके larva में रूपांतरण नहीं हो पाता है। इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है नियोटिनी पाई जाती है। ऑप्शन में दे रखा है टैडपोल में, सेलामेंडर में, हाइला में, एक्सोलोटल में। तो नियोटिनी मुख्य रूप से एक्सोलोटल में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका एक्सोलोटल में ये राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए दिया है एक्सोलोटल में नियोटिनी अवस्था पाई जाती है, थायरॉक्सिन की कमी के कारण इनके larva में रूपांतरण नहीं हो पाता है, इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है डिंभक जनन देखा जाता है। ऑप्शन में दे रखा है एम्बीस्टोमा में, एलाइटिस में, साइकान में, सैकुलिना में। तो डिंभक अवस्था मुख्य रूप से किसमें, एम्बीस्टोमा में देखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका ए एम्बीस्टोमा में ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है एम्बीस्टोमा larva को एक्सोलोटल larva कहते हैं। इसमें larva अवस्था में ही जनन प्रक्रिया आरंभ हो जाती है, अर्थात इसका कायांतरण नहीं होता तथा यह वयस्क में परिवर्तित हुए बिना ही जनन योग्य हो जाता है। ऐसी जनन प्रक्रिया को डिंभक जनन यानी नियोटिनी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है एक्सोलोटल डिंभक दर, दर्शाता है। ऑप्शन में दे रखा है केवल डिंभक जनन, केवल छद्म जनन, डिंभक जनन तथा छद्म छद्म जनन दोनों और कोशिका स्थिरता। तो एक्सोलोटल जो डिंभक होता है वह मुख्य रूप से डिंभक जनन तथा छद्म जनन दोनों दर्शाता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका सी क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है एक्सोलोटल larva कुछ AMPHIBIANS में पाए जाते हैं। यह larva अवस्था में जनन करता है। larva अवस्था में जनन की क्रिया छद्म जनन कहलाती है तथा इसके larva अवस्था में ही शारीरिक रूप से बने रहने तथा लैंगिक विकास जनन योग्य होने की क्रिया नियोटिनी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस उभयचर में निषेचित अंडे मादा के आमाशय में विकसित होते हैं तथा लघु मेढक उसके मुख से बाहर आते हैं? ऑप्शन में दे रखा है सेलेमेंड्रा, रियोबैट्रिकस और इक्थियोफिस और एलाइटिस। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, रियोबैट्रिकस के साथ। पीजीटी बायोलॉजी 2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए रियोबैट्रिक्स को तथा प्लेटिपस मेढक के नाम, रियोबैट्रिक्स को गैस्ट्रिक ब्रूडिंग frog तथा प्लेटिपस मेढक के नाम से भी जाना जाता है। यह पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड क्षेत्र का उभयचर था। इनमें निषेचित अंडे मादा के आमाशय में विकसित होते हैं तथा लघु मेढक उसके मुख से बाहर आते हैं। अगला क्वेश्चन है सबसे बड़ी आरबीसी किसमें पाई जाती है? ऑप्शन में दे रखा है लामा, कस्तूरी मृग, एम्फीयूमा और नेक्ट्यूरस में। तो सबसे बड़ी आरबीसी जो पाई जाती है वह एम्फी, इसमें ऑप्शन नंबर एम्फीयूमा दिया है, तो एम्फीयूमा इसमें क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ी आरबीसी एम्फीयूमा में पाई जाती है। देखिए यहाँ दिया है समस्त जंतुओं में एम्फीबियन की आरबीसी सबसे बड़ी होती है, जैसे एम्फीयूमा तथा प्रोटियस। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि आधारित थे AMPHIBIANS पर, और इतने जो हमने प्रश्नों को इनमें शामिल किया था उसका डिस्क्रिप्शन दिया था। अगर आप इनको अच्छे से पढ़ते हैं तो हमें पूरा विश्वास है कि इनमें से एक या दो क्वेश्चन आपके किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में ज़रूर फंस सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों के बीच शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।